नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सिलसिला बाजारों का में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और सिलसिला बाजारों का मैं आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं कम्युनिटी बाजार का अपडेट। जानेंगे कि आज साल 2022 के पहले सप्ताह के पहले कारोबारी दिन सोमवार के दिन कम्युनिटी बाजार कैसा खुलता नजर आया है। देख रहे हैं कि आज agri कमोडिटीज के वायदा बाजार NCDEX में लगभग सारी ही कमोडिटीज हरे निशान पर ट्रेड करती नजर आ रही हैं। रूपा जी, सबसे पहले आपसे कैसे के ऊपर बात करना चाहूँगा। देख रहे हैं यहाँ पे कैसे सीड का जनवरी वायदा 5900 के ऊपर निकला है और आधे फीसदी की तेजी है। रूपा जी, देख रहे हैं कि जो कैसे सीड का वायदा बाजार 5800 पर ट्रेड करता नजर आ रहा था, अब देख रहे हैं 5900 के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। खबर निकल के सामने आई है कि कैस्टर सीड का जो प्रोडक्शन है पिछले 3 साल में सबसे कम रह सकता है, लगभग 16 लाख टन के बराबर। ऐसे आप में आपको क्या लगता है आगे कैस्टर में क्या बढ़त देखने को मिल सकती है? क्या कैस्टर की कीमतें ऊपर जा सकती हैं?
देखिए अखिलेश, हमने अब पिछले हफ्ते भी हमने डिस्कस किया था कि ये लेवल्स काफी अट्रैक्टिव है, यहाँ पर बाइंग करना चाहिए कैस्टर्ड के अंदर, क्योंकि जो तेजी है यहाँ से वो 6000 तक एक बार इंटैक्ट होते हुए दिखाई दे सकती है।
जी।
और अब जिस तरीके से प्रोडक्शन कम की खबरें निकल कर आ रही हैं और थोड़ा सा भी अगर एक्सपोर्ट डिमांड पिकअप होता है तो यहाँ से वापस से कैस्टर के अंदर तेजी बनती हुई दिखाई देगी, और जो कि ऊपर में आपको 6200 से 6500 तक एक बार फिलहाल अपसाइड में भी जाते हुए मार्केट दिखाई दे सकता है। जो हमें पिछले साल भी हमने देखा 2021 में जो कीमतें थी वो इसी रेंज में घूमती हुई दिखाई दी। तो मुझे लगता है कि अभी साल 2022 में अगर प्रोडक्शन कम रहता है तो आगे चलकर कीमतें 7000 तक भी सस्टेन कर सकती हैं, लेकिन फिलहाल के लिए जो रेंज बनती दिखाई दे रही है वो 6000 से लेकर 6200 तक की है। तो कैस्टर सीड में भी हर निचले स्तर पर खरीदारी करके चला जा सकता है।
जी। ये रूपा जी, बात करें अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल में देख रहे हैं कि 3155 पर ट्रेड होते हुए नजर आ रहा है, 1.5% की तेजी है। जनवरी वायदे की अगर बात की जाए, आपने जो लेवल दिया था 3000 का पहले वो अचीव हुआ है, अब देख रहे हैं 3100 का लेवल अचीव होता नजर आ गया। वहीं फरवरी वादा देख रहे हैं कि 3200 का लेवल दिखा चुका है, 3200 का ही लगा चुका है। आपका जो टारगेट था बिनौला खल का 3200 का, वो भी आज अचीव हो चुका है। रूपा जी, आपको क्या लगता है, क्या बिनौला खल में यहाँ से कभी भी मुनाफा वसूली देखने को मिल सकती है या फिर अभी जो बाजार है वो ऐसे ही पॉजिटिव रहेगा?
देखिए, छुटमुट मुनाफा वसूली बन सकती है, लेकिन अभी फिलहाल जो है ट्रेंड पॉजिटिव है। देखिए, अगर बाजार लुढ़कता भी है तो 3000 तक सस्टेन करता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि अब जो लेवल बन चुके हैं और टेक्निकली भी हम देख रहे हैं कि एक अच्छी रैली आई है और आज जो तेजी है ये आज जनवरी वायदा भी 3200 के आसपास जा सकता है और 3200 के ऊपर अगर सस्टेनेबिलिटी आती है तो आप मान के चलिए कि 3500 तक के भी स्तर संभव है। लगातार हमने यही बोला है कि बिनोला खल अब एक अच्छी ऐसी कमोडिटी हो सकती है जो आपको आगे पॉजिटिव जो है वो रिटर्न देती हुई दिखाई दे सकती है। और आप देखिए पिछले हफ्ते जो हम बात कर रहे थे 2800-2900 के आसपास जो बाजार था, अब इस हफ्ते 3200 के साथ शुरुआत होती हुई दिखाई दे रही है, 3150 के आसपास है, तो काफी पॉजिटिव है। अभी फिलहाल 3200 का टारगेट देखने को मिल सकता है।
जी ये सर जी बात करें अगर मसाला कॉम्प्लेक्स की, तो मसालों में देख रहे हैं कि काफ़ी शानदार बढ़त देखने को मिल रही है। जैसे कि आपने साल 2021 के आखिरी कारोबारी सप्ताह में बताया था कि 2022 में मसालों में काफ़ी शानदार रैली देखने को मिल सकती है, वही हम 2022 की आज शुरुआत में देख रहे हैं। देख रहे हैं कि धनिया का जनवरी वायदा 8,900 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, 9,100 के ऊपर, 9,100 का हाई लगा चुका है, लगभग 1.5% की तेजी है। देख रहे हैं धनिया का जनवरी वायदा एक बार फिर से 9,000 के ऊपर निकला है। जीरे में भी शानदार बढ़त है। जीरे का जनवरी वायदा 16,555 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 16,630 का हाई लगा चुका है, लगभग 1.75% की तेजी है। और जो हल्दी है 9,914 पर ट्रेड करती नजर आ रही है और 9,992 का हाई लगा चुकी है, 3% से ज्यादा की तेजी हल्दी के अंदर देखने को मिल रही है। रूपा जी देख रहे हैं कि मसालों में काफी शानदार तेजी बनती नजर आई है, खास करके हल्दी में 10,000 के बहुत बेहद करीब है। आपको क्या लगता है, क्या मसालों में यहां से तेजी अब बनना शुरू हो चुकी है?
देखिए बिल्कुल अखिलेश, जैसा कि हमने पिछले हफ्ते भी डिस्कस किया था कि मसालों में बाइंग कीजिए, अब मसालों में रैली बनती हुई दिखाई दे सकती है।
जी जी
और आज आप देखिए अच्छी खासी तेजी और सबसे ज्यादा अच्छा परफॉर्म जो है वो हल्दी करती दिखाई दे रही है। हल्दी के साथ साथ जीरे में भी रैली आई है और धनिये ने भी 9,000 के करीब पहुंच चुका है।
हम्म
तो मुझे लगता है कि सभी मसालों में एक अपसाइड मोमेंटम है। अब हल्दी का अगर 10,000 के ऊपर निकलती है तो 10,500 से लेकर 10,800 का स्तर बनता हुआ दिखाई दे सकता है।
हम्म जी, तो यानी कि मसालों में अभी जो तेजी है वो अभी कुछ टाइम तक जारी रह सकती है, क्योंकि अब जो एक्सपोर्ट डिमांड है धीरे धीरे मसालों की वो पिकअप होना शुरू हो जाएगी। और अभी जो एक्सपोर्ट के आंकड़े निकल के सामने आए थे वो भी ठीक ठाक ही थे, हालांकि पहले से कम ही एक्सपोर्ट देखने को मिला था, लेकिन आंकड़े ठीक ठाक ही थे। तो डोमेस्टिक लेवल पे भी सपोर्ट रहेगा वेडिंग सीजन के मद्देनज़र, और दूसरा एक्सपोर्ट डिमांड भी मसालों में अब धीरे धीरे उठना शुरू हो जाएगी। इस पर जी बात करें अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो ग्वार कॉम्प्लेक्स में देख रहे हैं कि ग्वार गम 10,734 पर ट्रेड, 43 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 10,935 का ही लगा चुका है। और ग्वार सीड का जनवरी वायदा 6,000 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। रूपा जी देख रहे हैं कि ग्वार गम और ग्वार सीड यहाँ से अगर आंकड़ों पर नजर डालें तो ऐसा लग रहा है कि अब धीरे धीरे तेजी की ओर जाते नजर आ रहे हैं, निचले स्तर से बाइंग इनिशिएट कहीं ना कहीं होती नजर आ रही है। आपको क्या लगता है, क्या इंट्राडे में ग्वार कुछ संभलता नजर आ सकता है?
देखिए जहां तक ग्वार की बात है अखिलेश, ग्वार में भी तेजी का रुझान बन सकता है और यहाँ से बाजारों में जो ऊपरी स्तर है वो आप मान के चलिए कि अगर 11,000 के ऊपर अब एक बार फिर से ग्वार निकलता है तो 12,000 तक की तेजी तक जा सकता है। वहीं अगर सीड की बात करें तो सीड भी 6500 तक ऊपर एक बार सस्टेन कर सकता है। तो फिलहाल बाजार पॉजिटिव है, डिप के अंदर बाइंग में ही रहना चाहिए।
जी, यहीं से रूपा जी बात करें अगर सोयाबीन की, तो सोयाबीन में आपको क्या लगता है, सोयाबीन में क्या लेवल्स रह सकते हैं?
देखिए, सोयाबीन में कोई बहुत ज्यादा मुझे तेजी की उम्मीद नहीं दिखाई देती है, क्योंकि बाजारों में लगातार बाजार जो है एक सीमित दायरे में फिलहाल कारोबार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अभी जो फिलहाल तेजी के का माहौल बनता हुआ दिखाई दे रहा है वो अदर कमोडिटीज में ज्यादा दिखाई दे रहा है इंस्टेड ऑफ सोयाबीन। और मुझे लगता है कि सोयाबीन का बाजार जो है वो अभी 200 से 500 पॉइंट की मैक्सिमम अपसाइड में घूमता हुआ दिखाई दे सकता है। इससे ज्यादा फिलहाल तेजी बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है।
जी। यहीं से रूपा जी बात करें अगर कॉटन की, तो कॉटन में आपको क्या लगता है, क्योंकि देख रहे हैं कि कॉटन के जो प्रोडक्शन एस्टिमेट्स हैं वो भी कम ही बताए जा रहे हैं और जो डिमांड है वो अच्छी देखने को मिल रही है, और इस बार हमने देखा कि काफ़ी कॉटन क्रॉप डैमेज भी होती नजर आई है। तो इसी बीच आपको क्या लगता है हाजिर और वायदा दोनों में आगे कॉटन की कीमतें क्या रह सकती हैं?
देखिए अखिलेश, कॉटन में तेजी आई है और अच्छी रैली आई है। देखिए, हमने 35,000 का स्तर बोला था कि एमसीएक्स में देखने को मिल सकता है, 34,500 के आसपास हम कारोबार करते हुए कॉटन को देख रहे हैं और मुझे लगता है कि आगे और रैली बढ़ सकती है।
जी जी।
फिलहाल के लिए 35,000 वायदा में हम स्तर देख रहे हैं कि 35 से 35,200 की तेजी बन सकती है। वहीं अगर घरेलू वायदा में बात की जाए तो 10,000 के स्तर को भी बाजार छूता हुआ दिखाई दे सकता है। जिस हिसाब से बाइंग देखने को मिल रही है, डिमांड निकल रही है, तो मुझे लगता है कि ये तेजी कंटिन्यूशन में बनी रह सकती है और हाजिर बाजारों में 9800 से लेकर 10,000 का स्तर संभव है कि देखने को मिल सकता है।
जी। रूपा जी, दर्शक जुड़े हुए हैं जिनके सवाल लगातार agri कमोडिटीज को लेकर आ रहे हैं। दर्शक है जिनका सवाल सबसे पहले सोया तेल को लेकर आ रहा है। इनका सवाल है कि क्या सोया तेल और सस्ता होगा?
देखिए, बिल्कुल एक्सपेक्टेड तो है कि बाजारों में जो है अभी आगे चलकर तेलों की कीमतों में दबाव आ सकता है, लेकिन बहुत ज्यादा गिरावट की फिलहाल उम्मीद नहीं है।
जी
लेकिन तेजी भी बनती हुई इन स्तरों पर दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि आगे चलकर लगता है कि बाजार एक सीमित दायरे में फिलहाल कारोबार करते हुए दिखाई दे सकते हैं।
जी। रूपा जी, दर्शक हैं शिवा जिनका सवाल सोयाबीन को लेकर आ रहा है। इनका सवाल है कि सोयाबीन रखना चाहिए या सेल करना चाहिए?
देखिए, मेरे हिसाब से अगर थोड़ा बहुत भी बाउंस बैक आता है तो आपको उन स्तरों पर इसको एग्जिट करना चाहिए, ज्यादा लंबा होल्ड ना करें, क्योंकि अभी बाजार काफी डाइसी है और लग रहा है कि प्रेशर जो है इस कमोडिटी के ऊपर अब बना रह सकता है। फिलहाल तेजी तो बनती दिखाई नहीं दे रही है।
जी। रूपा जी, बहुत सारे दर्शक हैं जिनका सवाल मूंगफली को लेकर आ रहा है, जानना चाह रहे हैं मूंगफली का आगे क्या सा रुझान रहेगा, क्या मूंगफली 6000 का स्तर दिखा पाएगी?
देखिए, एक्सपेक्टेड है कि तेजी बन सकती है, लेकिन लंबी तेजी नहीं है और बहुत ज्यादा भी अपसाइड नहीं है। हल्की फुल्की एक अपसाइड विंटर सीजन की डिमांड के चलते देखने को मिल सकती है, लेकिन अगर ओमिक्रॉन का इम्पैक्ट बढ़ता है तो उसके बाद कीमतों पर एक बार फिर से दबाव आता हुआ दिखाई दे सकता है। इसलिए जो तेजी है वो एक लिमिटेड हो सकती है, तो बहुत ज्यादा अपसाइड आप ना मान के चलें। 15 से 20 दिन में बाजार एक बार तेजी पकड़ सकता है।
जी। रूपा जी, दर्शक हैं भगवत राम द्विवेदी जिनका सवाल बार्ले और वीट को लेकर आ रहा है। इनका सवाल है बार्ले और वीट में आगे ट्रेंड कैसा रह सकता है?
देखिए, अभी वीट के अंदर भी बहुत ज्यादा तेजी की उम्मीद नहीं है और मुझे लगता है कि बार्ले में भी बाजार जो है सीमित दायरे में ही कारोबार करते दिखाई देंगे। ना तो बहुत ज्यादा गिरावट का एक्सपेक्टेशन है और ना ही कोई बहुत ज्यादा अपसाइड मोमेंटम बनता हुआ दिखाई दे रहा है।
जी। रूपा जी, शिव कुमार जी जुड़े हुए हैं जिनका सवाल मेंथा oil को लेकर आ रहा है, ये आपकी राय जानना चाह रहे हैं, मेंथा में आगे कैसा रुझान रहेगा?
देखिए, 1000 के ऊपर निकल चुका है मेंथा यहाँ से और अब मुझे लगता है कि 1020 से लेकर 1040 तक अपसाइड पकड़ता हुआ दिखाई दे सकता है।
जी
अब शॉर्ट टर्म में बाइंग जो है वो इनिशिएट होती हुई दिखाई दे सकती है। 1000 के ऊपर सस्टेनेबिलिटी आ रही है और मुझे लगता है कि अब इसके अंदर 1040 से 1060 तक का अपसाइड बनता हुआ दिखाई दे सकता है।
जी। यहीं से रूपा जी एक और दर्शक है सोमवीर सिंह जी, जिनका सवाल ग्वार सीड को लेकर आ रहा है, ये जानना चाह रहे हैं कि क्या ग्वार सीड 6500 भी हो सकती है?
देखिए, बिल्कुल 6500 का स्तर संभव है कि ग्वार में देखने को मिल सकता है।
जी। रूपा जी, बहुत सारे दर्शक हैं जिनका सवाल लगातार लहसुन को लेकर आ रहा है, गार्लिक को लेकर आ रहा है, ये जानना चाह रहे हैं कि आगे लहसुन का ट्रेंड कैसा रह सकता है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि अब नई लहसुन जनवरी का महीना शुरू हो चुका है और लगभग जनवरी के मध्य तक या खत्म होते होते नई लहसुन भी अब मंडियों में आ जाएगी, तो ऐसे में आपको क्या लगता है आगे लहसुन का ट्रेंड कैसा रह सकता है?
देखिए, लहसुन में अभी जो है बाजार एक से मंदी वाला ही दिखाई दे रहा है। मुझे फिलहाल तेजी आती हुई इसके अंदर दिखाई नहीं दे रही है और अराइवल प्रेशर के चलते आगे भी कीमतों पर दबाव बना रह सकता है।
जी, यानी कि लहसुन की कीमतों पर अभी आगे दबाव बनता नजर आ सकता है। रूपा जी, दर्शक हैं जिनका सवाल 1121 चावल को लेकर आ रहे हैं, जानना चाह रहे हैं 1121 चावल का आगे बाजार कैसा रह सकता है?
देखिए, अभी फिलहाल 1121 में दबाव है और अभी थोड़ा सा प्रेशर जो है आगे बनता हुआ दिखाई दे सकता है। कुछ एक खबरें निकल कर आई थी कि एक्सपोर्ट डिमांड्स पिकअप होते हुए नजर आ सकते हैं, उसकी वजह से थोड़ा बहुत बाउंस बैक एक्सपेक्टेड था, लेकिन अभी देखना होगा कि कितना एक्सपोर्ट्स इंक्रीज होता है और अभी जो कॉन्ट्रैक्ट है एक्सपोर्ट्स के वो कितने कितने के जो है वो एक्सपोर्ट्स होते हैं, कितने मैट्रिक टन चावल का एक्सपोर्ट्स का कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है।
जी
लेकिन फिलहाल जो बाजार बनता हुआ दिखाई दे रहा है, बाजार बहुत ज्यादा तेजी का नहीं है।
जी। रूपा जी, दर्शक जुड़े हुए हैं सादिक मोमिन जी, जिनका सवाल बिनौला खल को लेकर आ रहा है, ये जानना चाह रहे हैं कि क्या बिनौला खल लॉन्ग टर्म के लिए, लंबी अवधि के लिए करंट पोजीशन से बाइंग करना चाहिए क्या?
देखिए, करंट पोजीशन से तो बाइंग नहीं बनती है अखिलेश, क्योंकि लगातार बाजारों में हमने बताया कि तेजी अब यहाँ से छुटमुट करेक्शन भी बन सकती है।
जी
फिलहाल इस स्तर पर फ्रेश बाइंग नहीं बनती है, जिनकी बाइंग है वो इसको होल्ड करके चल सकते हैं।
जी। रूपा जी, ज्यादा लोगों का सवाल बिनौला खल को ही लेकर आ रहा है, क्योंकि हमने हाल ही में बिनौला खल में 3200 का भी लेवल आज अचीव होते हुए देख लिया है, 3100 के ऊपर सस्टेनेबिलिटी देखी है। अब जो निवेशक है उनको कहीं ना कहीं ये डर भी रहता है कि अगर जैसे किसी पर्टिकुलर कमोडिटी की कीमतें ऊपर की ओर जाती हैं तो मुनाफा वसूली, प्रॉफिट बुकिंग भी जरूर देखने को मिलती है। तो अब सब ये जानना चाह रहे हैं कि बिनौला खल में क्या प्रॉफिट बुकिंग बन सकती है और कब तक बन सकती है?
देखिए, क्या चीज जानना चाह रहे हैं, तेजी या मंदी?
आप बिनौला खल में जो मुनाफा, क्या मुनाफा वसूली जो देखने को मिलेगी वो कब तक देखने को मिल सकती है?
देखिए, मुनाफा वसूली 3200 के आसपास हो सकता है कि थोड़ा बहुत करेक्शन आए। देखना होगा कि मार्केट वहां सस्टेन कर पाता है या नहीं, और अगर सस्टेनेबिलिटी नहीं आती तो जो मंदी है वो 3000 तक नीचे जा सकती है, प्रॉफिट बुकिंग। लेकिन मुझे लगता नहीं है कि यहाँ से बाजार करेक्ट होंगे, छुटमुट गिरावट बन सकती है, लेकिन फिलहाल देखना होगा कि 3200 के ऊपर सस्टेनेबिलिटी आती है या नहीं। 3200 के ऊपर सस्टेन होना बहुत जरूरी है। अगर मार्केट वहां सस्टेन कर जाता है तो फिर बाजार जो है एक लंबी तेजी में जा सकता है।
जी रूपा जी, दर्शक जुड़े हुए हैं केशव जी, जिनका सवाल ग्वार को लेकर आ रही है, जानना चाह रहे हैं ग्वार कॉम्प्लेक्स में आज के लिए क्या लेवल्स रहेंगे, आज क्या करके चलना सही रहेगा?
देखिए, ग्वार में अगर आज इंट्राडे की बात करें तो मुझे लगता है कि गम जो है वो एक बार 11,000 तक ऊपर जा सकता है। वहीं सीड की बात करें तो 6080 से लेकर 6120 तक का अपसाइड पकड़ सकता है।
जी रूपा जी, दर्शक हैं हमारे साथ जिनका सवाल नरमा कपास को लेकर आ रहा है, ये जानना चाह रहे हैं कि क्या अभी नरमा कपास को बचाना चाहिए यानी कि रोक के रखना चाहिए या थोड़ा अभी निकालते भी रहें और थोड़ा वेट कर लें?
देखिए, नरमा कपास को हाँ बिल्कुल थोड़ा थोड़ा माल निकालते रहना चाहिए इन स्तरों के ऊपर, क्योंकि आगे चलकर बाजार में कभी भी करेक्शन ड्यू हो सकती है, लेकिन फिलहाल तेजी जरूर बनती हुई भी दिखाई दे रही है।
जी
तो आप छुटमुट माल जो है वो निकाल सकते हैं इन स्तरों पर भी, और आगे चलकर बाजारों में और तेजी के भी रुझान बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो कुछ एक माल आप अभी इन स्तरों पर निकाल दीजिए और कुछ एक होल्ड करके भी चल सकते हैं।
जी रूपा जी, दर्शक हैं जिनका सवाल कॉटन को लेकर आ रहा है, ये जानना चाह रहे हैं कि क्या ओमिक्रॉन कॉटन को इफेक्ट कर सकता है, क्या ओमिक्रॉन की वजह से कॉटन पर कुछ इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है?
देखिए, अभी फिलहाल ऐसी कोई स्थिति बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है और अभी कोई ऐसा ट्रेंड भी नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन कपास का अपना फंडामेंटल पॉजिटिव है जिसके चलते कपास में तेजी देखने को मिल रही है।
जी रूपा जी, आखिरी सवाल रहेगा मेरा आपसे, आज के लिए आप टॉपिक्स क्या देना चाहेंगी जो आने वाले समय में भी अच्छा मुनाफा देती नजर आ सकते हैं?
देखिए, मैंने पिछले हफ्ते भी यही बोला था कि मसालों के अंदर आप खरीदारी करके चलिए, मसाले अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं।
जी
आप मसालों के साथ साथ बिनौला खल है जो एक अच्छी तेजी की तरफ जा सकता है। अब इसके साथ कैस्टर भी जुड़ गया है और कैस्टर में भी एक अपसाइड मोमेंटम फिलहाल इन स्तरों पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है।
जी बहुत बहुत शुक्रिया रूपा जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी साझा करने के लिए। तो जैसे कि रूपा जी ने बताया कि मसाले, बिनौला खल और कैस्टर सीड, इनमें आज खरीदारी में रहा जा सकता है और अच्छा मुनाफा कमा के चला जा सकता है। तो फिलहाल सिलसिला बाजार का मैं अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यही बना रहेगा Market Times TV पर।
अब अलग अलग काम के लिए अलग अलग ऐप नहीं, हर दुकानदार की बस एक ही app, big bliss. Big bliss चुनें, केवल 30 सेकंड में अपने स्टोर को दुनिया के सामने लाएं, अपने कारोबार को बढ़ाएं, मुनाफा कमाएं, खुशियां कमाएं। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।